कि मित्टी है पूरी यह कब इंडिया पाकिस्तान बोर्ड र... ये हजारों साल पुराना है ये पॉरडर का टावर है इस ती सामें टो है सुल्तान का वेडा गाहूं सुल्थ, नमस्कार दोस्तो केसे हैं आप सबी लोग अच्छे हैं दोस्तों मैं हूँ अभी इस टाइम पर अपने भारत पाकिस्तान बोर्डर के पास में और मैं एक गाउं में रुका हुआ हूँ अभी मैं यहां पर आया था सांचु पोश्ट देखने के लिए और हम लोग क्या थोड़ा लेट हो गए थे इसी वज़ में आप लोग को इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ भारत पाकिस्तान बोर्डर के पास में जो गाव हैं उनका रहन से हैं उनकी विलेज लाइफ में आप लोग को दिखाने वाला हूँ तो चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू करते हैं और इस वीडियो को पूरे मज़ तो यहां पर देखो हम लोग गाव में रुके हैं तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यह बिजाई मसीन है और यह गोड़ी वगएरा का सामान है और देखो इधर आगर आप देखो तो यह जो आपको फसल दिखी है न यह जो फसल है यह मोट की फसल है यह यहां पर मोट की फसल है और यहां का जो वातावरन है इतना सांत वातावरन है और इतना सुद्ध वातावरन है बहुत जादा और यहां पर देखो एक निम्बू का पेड़ है एक निमू का पेड़ वहां पे है और अगर मैं आपको बताओं तो देखो अगर आपको दीखेगा यहां से थोड़ा साई दूर पाकिस्तान बोर्डर है यहां से थोड़ा और उदर है साजू पोस्ट और इधर अपने भाई गाओं के लोग खेतों में काम कर रहे ह और यहां पर देखो यह मूफली की फसल और अभी देखो मैं आपको ना यहां पर पूरानी चीज़ दिखाऊंगा और चलिए हम सर से बात करते हैं इनसे थोड़ा जानते हैं और यहां के जो माहुले उसके बारे में जानेंगे तर राम-राम कैसे हो ठीक है क्या नाम है सर अ यह यह दोरे दिख रहे हैं इसके पास में होगा बोर्डर आवस यह जो दिखाई दे रहे हैं हां यह बोर्डर एरिया है अच्छा यहां पर आपको याद हो तो पाकिस्तान का कौन सा गाओ लग जाता है पाकिस्तान का वैसे इस दिशा में तो है सुल्तान का वेड़ा सुल्टाने बेड़ा पौष्ट, पाकिसान आठां यह अपना संचु पोष्ट इदर इस अपने घर परिवार यह यह मस्भी यह पास माशदूर जमीन विसकी जमीन दो सो बिगा जमीन ने में इधर चलते इस अझा इधर कुछ दिंख रहा है यह 500 न तना पुर्णा इसमें घर कितने हैं तोटल अभी तो आट दस गर हैं दस तो देखो यहां पर ना देखो घाउं में बढ़ा रखा है यह तार के साथ में बांस का गेट लगा रखा है ना यार अच्छी वाद देखो और यहां के मोसमा बिल्कुल सांत है कोई सोर सरावा नहीं कोई पोलुसन नहीं बिल्कुल साफ सुतरा एक दम कुछ नहीं है बड़ी जिंदगी अराम कितना लाग रही है अपने यह पर यह गाय भेंस वगेरा कितने हैं पास में गाय कप है मेरे पास गाय 15-20 गाय है है पसल कौन कौन सी करते हैं मौंपली अभी तो मौंपली और मोट बीज मोट मोट तो साइट दाल ओते दाल दाल होती है अच्छाइज यह जँपडे बने हूई यह यह श्यूरों की है मैं अदर कraum a school इया रो ओपास में अश्यूल ए अपास में उोड्य वाटरवक्स है वाटर वोक्स और गाउं में इग हाँ यह मंजीद है यह में कितनी और जैसे बोर्ड तके पासी में आ राना आप सार की कोछी बनी हूए यहां पर तान की लिगा है तो सुनीस में पाकिस्ताण पाइद Чер Ahaकिस्थान की मुद्धर फेНе आपके मैं लूजिए है यकोन कॉछ्ढ फें ढून सार को बनी हो इसकिव यह बंढ एंद्दा को फि Baptist तो यह पूरा मुस्लिम इला काई था यहां पूरा मुस्लिम इला का पूरा मुस्लिम यह क्या बना हुआ यह टूटा सा यह ठान है गायों का ठान है यहां का वातवरन बताओ कैसे आपकी दिंचरिया रहते हैं रहन से हैं खान पान क्या होता आपका बड़ा आराम से जिंदगी जी र जाते हैं, मजदूरों को समालते हैं, काम लगाते हैं उनको, फिर नास्त अनुस्ता करके फिर चले जाते हैं, वस दूद दाही का खाना होगा पूरा पूरा दूद देशी विल्कुल, अच्छा ये मस्जिद है, तो इसके बारे हमें थोड़ा बता हुए कितनी पुरानी है औ किस ने बनवाई थी याद है कुछ तो बता है, आजाओ सामने आजाओ थोड़ा ना अभी तो याद तो यह क्या है, हमारे गायत है यहां पंदरा साल होगे आपको आपको आए तानी कितनी पुराणी है यह अच्छा पंदरे साल पुरानी है यहां गाओं में जो कबरे हैं ह यह तो यह musicmin लोगों कि जो यहां के अपने जो भारत की तरफ muslimान रहते थे उनकी कबरे है तो यह मसजी तो काफि पुरानी होगी यह यह कौन से पत्थर से बनी है यह जिप्सम से बनी होगी जिप्सम से लाग कि दोस्तर देख सकते हो यह जो मसजजी देना यह इंडिया- पाकिस्तान बोडर के बिलकुल पास में है और यह देखो जिपसम से यह बनी वी है अगर आप देखोगे ना में नजदीक से दिखा हूं देखो यह जिपसम का यह टुकडा है चोटा सा और अभी तो इसके आगे का हिसा तो यह गिर गया है यह डेह गया है पूरा और देखो बनावट एद हो कितनी प्यारी बनावट दो चोटी मिनार है और सामने ये गोल सा बना आ और एक छोटा सबरवज्जा है कि इसके अंदर इसकी चछते आप बहल भारत पाकिस्तान बोडर के बिलुकुल पास में मस्धिद और इससे पता लगता है की हमारे यहाँ पहम जो मुसल्मान भाईयों वो पहले सही यहाँ पर रहते थे और जयसा कि सर ने बताया हमैं कि यहाँ पर जो मुसल्मान भाईये जो हजारों साल पुरानी उनकी कबरे हैं तो, चले есяर जेक से उनको देख लेते कि भई गावं तो बिलकुल सांट वाता हो ता दूद दही का खाना देशी बिलकुल पर रहना यहां पर बई और हम देखो सबसे बड़ी बाद यह है कि भागेशाली हैं खुस नसीब है इतनी दूर से में आया अल ओर से और यहां पर हम लोगों को अभी जब टाइम ख़तम हो साथसु पोस्ट देखने का तो सर के यहां पर आए तो चाय पिलाई पूरा इज्जत किया और रुखने के लिए भी वेस्ता हो गई भाई तो यह देखो कितनी अच्छी बात है तो दोस्तों यह देखो यह पीर बाबा का इस्थान है इसका यह दादा पीर हसन सहा बुखारी इस पर यह 25 बनाया था पहले यह इदर कच्छा सा था पहले फोजी नहीं बनाया वो टीन सेट से तो यहां पर अपने जो बीज़ वाले है फोजी उन्हों नहीं यह पर टीन सेट बना रख था अभी यह पानी का कुंडा है और यह देखो इसका पुराना गेट है आप देख एके लोगाते हैं सभी दरम के लोग मानते हैंoque यहां पर शवी जाती एला कि कितने अच्छी बात थे आहां पर यहां पर आती है और पीर बाबा को चदर चड़ाती है लो दिखा को नवी धबने थी उस तेम ये इस ग़ह कबर тол им Train right 03 को तचOLD को जो यानि यह संकेत दे रही है भी हजारों साल पुराना गाउं है यह दोस्तों जैसा कि अभी आप लोग देख रहे हैं हम लोग खड़े हैं भारत-पाकिस्तान बॉर्डर के पास में और यह भी कबर हैं देखो अगर यह इसतान भी कबरां का हैं यहां भी कबरें थी अब इतनी म इसके निशान भी बिल्कुल गाइब होगी थोड़ा थोड़ा दिखाई दे रहे हैं तो दोस्तों जैसा कि हम खड़े हैं भारत-पाकिस्तान बॉर्डर के बिल्कुल पास में हैं यहां से अगर हम देखें तो ज्यादा ज्यादा 500 मिटर होगा तो यहां पे देखो जो हजा इदर चले इदर आशी हम भाई तो यह मेरे को ऐसा लग रहा है कि जैसे यह तो साइद 100-500 साल पुरानी कब्रे होंगी क्योंकि इनके जो अभी यह उपर यह पिंडिशी बनी हुए है ना यह अभी भी है देखो यह देखो भाई यह जिप्सम की मिट्टी है पूरी यह कि इसके अंदर बहुत पुरा नगाम है और यह फूरा रेकिस्तान है पूरा अभी आवान है बैस आशीग खाली पड़ा है और यह भी हमें देखने का मोखा मिला एंडूस्तान और पाकिस्तान बोर्डर के पास में सर अमें लेकर आया यहां पे हैंब बहुत अच्छी बात अब इसराप के खेत देखेंगे चलके उदर कि अगर दोस्तों अभी आप जो ये नजारा देख रहें न यह आप रेट के खेत देख रहें हैं ये भारत पाकिस्तान बोडर के बिल्कुल जस्ट पास में अगर आप देखोना तो यह जैसा लगए जैसे आपको यह हम लोग बो कि हिर रहने हम चल रहे हैं सर के खेट देखने के लिए सर हमें बताएंगे ठोड़ा सा कौन काइछ भूती है यहां पर खेटी रोडर के पास में अभी हम और होती है मोंट मोंट और गणब और मूंभरी आचाँ इनका जो टाइम का बोने का और कट ने का क्या टाइम पांच महिने की होता है और बाकी मोठ प्रा साथ मेने में इनका वह और 10 में एधार जाता है 7 में में न completed क्रिंश महिने में 3 24 मेने का यह कों सी मोड और मोपलित एम यह मोड है और इसके अलावा कॉन सी फसल होते सर्ठीक टाइम में सर्चंत अछीयों ना सांस सर्च्प घंषन हुआ एक पढ़ाई है पानी के लिए 5-6 डिगी है अच्छा यह जो यह आपने बना रखे थे वह वाटर टेंक बना रखे यह यह बना रखें उदर बना रखें उदर जगह बना रखें हां तो इनको पर रखा जैसे जूरत पढ़ेगी तो फिर सप्लाई कर देते हैं है कि यह भाई खेज़ी के प्वेड़ है देखो राम राम अब बढ़िया हो है जी वडिया आई यह देखो अपने मजदूर भाई खेतों में काम कर रहे हैं किर्शक किशान क्या कर रहे हो अभी यह नियार हमारे नियार बोलते हैं इसको यह मुफड़ी की जो फसल है ना उसके अंदर यह फ हुआए कि निगाल रहे हैं किया का राम उप्रकास १िश्य और मुदौर पाकिस्तां कभी अपनी अरकत करते हैं अच्तान वाली डरते होंगे अपने से अच्छा कहसा लगता बोर्डर के पास रहते हो बहुत अच्छा लगता है कि तुम सांत वात अवरन फाल तु कोई जंजट नहीं नो टेंशन है बहुत अच्छा लगता है मैं अलुवर से आया हूं हाँ अलुवर नाम सुना कभी अलुवर का अपने राजस्थान में यह यहां से करीब होगा अच्छसो के संतिंग होगा हाँ वहां से बीका नेर से बज्जू बज्जू स्पिर बाइक साइए है हाँ